फिल्म रैप, अनन्त अम्बानी की प्री वेडिंग में पहुचा पूरा बॉलिवुड, ट्विस्ट से भरी है इद्रानी, दा इंद्रानी मुखरजी स्टोरी, दा बरेड ट्रूथ. फिल्म रैप में देखें, आज के दिन क्या खास हुआ. एक से तीन मार्ज तक चलने वाले इस बिगबैश की शुरुवात हो चुकी है. लगभग सभी सितारे यहां पहुँच चुके हैं, कई अब भी पहुँच रहे हैं. सभी का ग्रैंड वेलकम किया जा रहा है. नेटफिक्स की नई डॉक्यूमेंटरी सीरीज, The इंद्रानी मुखरजी स्टोरी, The Buried Truth, स्ट्रीम हो चुकी है. इस डॉक्यूमेंटरी सीरीज में, शीना बोरा की मौत के मामले की हर परत के बारे में बात की गई है. इंद्रानी मुखरजी पर लगे आरो, उससे जुड़े हर पहलो को इसमें दिखाया गया है फिल्म रैप में देखें आज के दिन क्या खास हुआ एक से तीन मार्ज तक चलने वाले इस बिग बैश की शुरुवात हो चुकी है लगभग सभी सितारे यहां पहुँच चुके हैं, कई अब भी पहुँच रहे हैं सभी का ग्रैंड वेलकम किया जा रहा है नेट्फिक्स की नई डॉक्यूमेंटरी सीरीज दा इंद्रानी मुखरजी स्टोरी दा बरिट ट्रूथ स्ट्रीम हो चुकी है इस डॉक्यूमेंटरी सीरीज में शीना बोरा की मौत के मामले की हर परत के बारे में बात की गई है इंद्रानी मुखरजी पर लगे आरो, उससे जुड़े हर पहलो को इसमें दिखाया गया है अनन्त अम्बानी राधी का मर्चंट प्रीवेडिंग सेलिब्रेशन हर ओर अनन्त अम्बानी और राधी का मर्चंट के प्रीवेडिंग सेलिब्रेशन की चर्चा है तीन दिन तक चलने वाले इस बिग बैश में सिर्फ भारतिय ही नहीं, विदेश की भी बड़ी से बड़ी हस्तियां इन्वाइटेड है गुजरात के जामनगर में होने वाले सेलिब्रेशन के लिए अंबानी परिवार ने खास तैयार्या की है आज, एक मार्ज, इस सेलिब्रेशन का पहला दिन है तो चलिए आपको बताते हैं अभी तक क्या क्या हुआ इंद्राणी मुखर जी का नाम आप सभी ने कभी न कभी तो सुना ही होगा शीना बोरा मर्डर के साल 2015 में बड़ी ब्रेकिंग न्यूज बना था एक यंग और टैलेंटेड लड़की की हत्या का ये मामला न्यूज चैनल्स के लिए संसनी खेस खबर थी ऐसे में इसके चर्चे सालों तक हुए इसी केस में इंद्राणी को आरोपी मानकर मुंबई पुलीस ने उन्हें गिरफतार किया था और फिर उन पर जाच हुई अब शीना बोरा मामले पर नेटफिक्स नई डॉक्यूमेंटरी सीरीज लेकर आया है जिसका नाम है दा इंद्राणी मुखरजी स्टोरी दा बरेट ट्रूथ अनन्त अंबानी राधिका मर्चेंट के प्री वेडिंग बैश की शुरुवात हो चुकी है ये सेलिब्रेशन एक मार्श से तीन मार्श तक चलेगा कई बड़ी हस्यां यहां परफॉर्म करने वाली है गेस्ट के रुकने का भी जबरदस इंतिजाम किया गया है एक ग्राउंड में हर किसी के लिए टेंट बनाया गया है जहां हर सुविधा मौजूद है बैडमिंटन प्लेयर साइना नहवाल ने इसकी जलक दिखाई खिलाडी भी गुजरात के जामनगर सेलिब्रेशन का हिस्सा बनने पहुची है